नमस्कार दोस्तों, जैसा कि Israel जैसा कि दोस्तों Israel के पास आयरन डोम है, लेकिन अब Israel दुश्मन की मिसाइलों को ख़त्म करने के लिए लेज़र की दीवार बनाने जा रहा है। जैसा कि दोस्तों Israel के प्रधानमंत्री नेफ्ताली बेनेट ने देश की सुरक्षा में इस बड़े बदलाव का ऐलान किया है और उन्होंने कहा कि Israel को चारों ओर से लेज़र की दीवार से घेर दिया जाएगा। जैसा कि दोस्तों आयरन डोम हवाई रक्षा कवच के बाद अब Israel ने दुश्मन की मिसाइलों को हवा में ख़त्म करने के लिए लेज़र की दीवार बनाने जा रही है। Israel के प्रधानमंत्री नेफ्ताली बेनेट ने देश की सुरक्षा में इस बड़े तकनीकी बदलाव का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि Israel को चारों ओर से लेज़र की दीवार से घेर दिया जाएगा ताकि मिसाइलों को बीच रास्ते में ही तबाह किया जा सके। बेनेट ने मंगलवार को एक सुरक्षा कॉन्फ्रेंस में कहा कि Israel तेज़ी से लेज़र तकनीक को तैनात करने जा रहा है ताकि देश को rocket हमलों से बचाया जा सके। उन्होंने कहा कि अगले एक साल के अंदर देश के दक्षिणी हिस्से में यह लेज़र की दीवार बनाकर खड़ी कर दी जाएगी और इजरायली पीएम ने यह भी माना कि iron dome system iron dome system system बहुत ही खर्चीला है और Israel की इस लेज़र की दीवार के बारे में अभी बहुत कुछ जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन माना जा रहा है कि इसे ज़मीन, हवा और समुद्र में तैनात किया जाएगा। लेज़र की दीवार नई तकनीक और नई तरीके का डिफेंस सिस्टम है। <clears throat> जैसा कि Israel इस लेज़र की दीवार की तैनाती करके अपने सबसे बड़े शत्रु ईरान और उसके सहयोगी हमास को चेतावनी देना चाहता है। बेनेट ने कहा कि अगर एक missile या rocket को मात्र कुछ डॉलर के एक इलेक्ट्रॉनिक पल्स के ज़रिए निशाना बनाया जा सकता है तो हमें आग के दरिया को बर्बाद करना होगा और जिसे हमारी सीमा पर ईरान ने बना रखा है। उन्होंने यह भी कहा कि यह नई तरीके का डिफेंस सिस्टम इस इलाके में हमारे दोस्तों को भी मदद कर सकता है। बात बता दें कि Israel ने पिछले साल जून के महीने में एयरबोर्न लेजर गन की मदद से कई बार टेस्ट में ड्रोन विमानों को मार गिराया था। Israel ने इस शानदार उपलब्धि को मील का पत्थर बताया। यह एक घातक इजरायली सिस्टम किसी भी उड़ती हुई वस्तु जैसे कि drone, mortar mortar, rocket, missile को हवा में ही मार गिराने में सक्षम है। जैसा कि Israel ने यह कारनामा ऐसे समय कर दिखाया है जब दुनिया भर में भविष्य में ड्रोन युद्ध की आशंका तेज होती जा रही है। <clears throat> जैसा कि छोटे से विमान पर भी लादा जा सकता है लेजर गन, फिर आसमान में मची तबाही। Israel के रक्षा मंत्रालय Israel के रक्षा मंत्रालय के शोध और विकास यूनिट के प्रमुख यानिव रोटेम के मुताबिक इस परीक्षण के दौरान एक छोटे से यात्री विमान पर हाई पावर लेजर सिस्टम को लादा गया और इस लेजर सिस्टम से सफलतापूर्वक हवा में कई ड्रोन विमानों को मार गिराया गया। उन्होंने कहा कि ड्रोन, मोटार, rocket, missile सभी को ये लेजर सिस्टम बर्बाद कर सकता है, ख़त्म कर सकता है। इस सिस्टम के नमूने को अगले तीन से चार साल में बना लिया जाएगा। जैसा कि उन्होंने कहा कि सिद्धांत रूप से ही सही आने वाले समय में हमास के rocket से लोहा लेने के लिए Israel के आयरन डोम सिस्टम में लेज़र वेपन को जोड़ दिया जाएगा और आयरन डोम सिस्टम rocket हमले रोकने में प्रभावी है, लेकिन काफ़ी महंगा है। इसलिए Israel की ओर से जारी एक वीडियो में नज़र आ रहा है कि एक छोटे से प्लेन के ऊपर लेज़र सिस्टम लगा है और एक टेस्ट ड्रोन पर ऊर्जा की किरणों से हमला कर रहा है। ऐसा लग रहा है कि इस लेजर हमले से टेस्ट ड्रोन के अंदर छेद हो गया है और उसके अंदर हवा में ही आग लग गई है। जैसा कि Israel एक नए नए वारफेयर टेक्नोलॉजी की ओर जा रहा है, जो कि एक लेजर सिस्टम की ओर जा रही है, जो कि एक बहुत ही बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है और कम खर्चीला है। आशा करेंगे कि ये टेक्नोलॉजी Israel जल्द हासिल कर ले और इस टेक्नोलॉजी से आगे, इस टेक्नोलॉजी में Israel आगे और भी विकास करे। धन्यवाद दोस्तों, thank you.